इस वाले example को देखिएगा, example number 2 अगर आपकी पास book नहीं है तो don't worry, book मेरे पास है मैं solve करा रहा हूं book को तो कहीने कहीं मैं आपको question सारे दिखाते रहूंगा जैसे थे इस question में देखिएगा धिहान से आप सब बोल रहा है example number 2 के अंदर कह रहा है कि in triangle ABC right angle जो कि 90 degree का होता है वो B पर है हम सह कहरा if 10 A की value इतनी है then find the value of this function and B section है find the value of this function अब यहाँ पर total marks है एक number क्योंकि यह एक number का question बना हुआ है हम सह कहरा find the length of the hypotenuse आपको hypotenuse की length find out करनी है then जो function दे रखा उसको आपको solve करना तो यह एक part एक number का है तो यह दो part है तो यह दो number का question बन गए बड़ा simple सा होगा अगर आपने hypotenuse निकाल लिया तो आधा marks वहाँ और आपने इस function की value निकाल ली then आधा marks वहाँ पर तो total एक number यह ऐसा बनता है तो कैसा solve करोगे हम सह कहरा in triangle ABC right angle at B तो आप एक काम करो एक triangle बना लो solution लिखो और triangle में right angle कहां पर बन रहा है यह थोड़ा सा देख लो आप सा कह रहा triangle यह है और triangle में जो right angle है वो B पर है तो B पर right angle लेना मतलब यह तो C यह वाला portion हो जाएगा आप सा कह रहा in triangle ABC right angle at B पर if 10A given है आपको क्या given है 10A 10A की value कितनी है 1 upon root 3 देखो मुझे पता है trigonometric table के अंदर 10A is equal to 1 upon root 3 दे रहा तो 1 upon root 3 कितनी की value होती है यह मुझे trigonometric table ना पता है लेकिन चुकि ट्राइंगल का जिक्री किया है तो मैं triangle के through करूँगा कैसे आपको पता 10 के होता perpendicular upon base तो कहीं न की perpendicular की value जो आ जाएगी अब चुकि यह ratio है तो आपको नहीं पता perpendicular 1 है यह कितना है 2 भी हो सकता 3 भी हो सकता 4 भी हो सकता कुछ न कुछ common multiple होगा उपर और नीचे वाले का तो perpendicular को आप कह सकते हो 1K तो 1K का कोई मतलब नहीं होता 1 की के से multiply करेंगा तो के ही रहे जाएगा तो यह हो जाएगा के और नीचे वाला हो जाएगा base की value हो जाएगा root 3K तो perpendicular पाप रग दो के base पर रग दो आप root 3K अब आपको hypotenuse calculate करना सबसे पहले क्योंकि यहाँ पर आपको जाना ही पड़ेगा आपको hypotenuse Pythagoras theorem के तुरू triangle पर जाना ही पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर hypotenuse की value find out करवाएगा उसका marks है भाई तो आप कहेंगे in triangle ABC by Pythagoras theorem आप मेरी बास समझे मैं के कहना चाहरा हूँ मैं कहना चाहरा हूँ कि आपको पता है 10 A में यह कितने degree की value होती है यह 10 बताओ कितने degree की value होती है 1 upon root 3 10 30 degree की value होती है लेकिन आपको angle के थुरू solve नहीं करना है क्योंकि यहाँ पर hypotenuse solve hypotenuse के length बताओगे उसके थुरू solve करोगे तब ही आपको proper marks मिलेंगे क्योंकि यहाँ पर triangle का जिकर दे रहा ठीक है तो आपको अब यहाँ पर क्या खरना होगा आपको hypotenuse निकालना पड़ेगा तो आपको पता hypotenuse के square is equal to perpendicular का square plus base का square तो hypotenuse का square आपको calculate करना base कितना root 3 के इसका square plus perpendicular कितना k तो इसका भी square root से square से root कर जाता तो 3 रह जाएगा लेकिन k का square इस्टिल काम करेगा k का square यहाँ भी हो जाएगा तो 3 k square यह है 1 k square यह है तो 3 k square में जब 1 k square जोड़ोगा तो यह हो जाएगा 4 k square तो कहीं हाइपोटेनिस अगर मैं निकालूंगा तो यह square जो है hypotenuse का इधर जाकर square root में पहुच जाएगा और square root 4 की value होती है 2 और k square की form में वो root से भार जब निकल कर आएगा तो k की form में निकल कर आएगा तो कहीं नहीं है hypotenuse जो है वो 2k है Let's find the value of this function जो की given है आपको what is sin A cos C plus cos A sin C तो आप कहेंगे A part को we have to solve it क्या sin A cos C plus cos A sin C what is the value of sin A A यह है आपके लिए तो इसके नहीं perpendicular यह हुआ base यह हुआ hypotenuse यह हुआ तो sin का formula क्यों दा perpendicular upon hypotenuse तो sin A is equal to perpendicular divided by hypotenuse मतलब k divided by 2k वही cos C इसको जब इसको आप angle मान रहे हो तो then यह perpendicular का काम करता मैंने आपको बताया था शुरू आप में example number one मैं angle के सामने वाली side परपेंडिकुलर तो cos C जब यह perpendicular तिर्शवाला तो hypotenuse still रहेगा यह base बन जाएगा तो cos C के लिए cos का formula के होता base upon hypotenuse तो यह base बन जाएगा और यह hypotenuse तो है तो base upon hypotenuse मतलब k upon 2k k upon 2k plus लगा दो cos A अब आप angle A पर cos की value निकालोगे तो जब angle A का जिकर करोगे तो यह perpendicular होगा क्या होगा base upon hypotenuse तो base कितना होगा जब यह perpendicular है तो base का काम यह करेगा एंगिल A के लिए तो base कितना root 3k upon hypotenuse की value कितनी है 2k पिलस ओ स्री पिलस नहीं आएगा multiple में sin अब sin C की value sin C मतलब यह वाले angle के लिए यह वाले angle के लिए यह perpendicular और hypotenuse तो again 2k होगा और sin में value क्यों होती है perpendicular upon hypotenuse मतलब root 3k upon 2k देखो k तो k से कड़ जाएगा समय कड़ जाएगा k दूसरे से क्योंकि यह ratio था तो ओपर रह जाएगा 1 नीचे रह जाएगा 2, 2 से 4 पिलस root 3 की root 3 से करेंगे तो value आज जाएगे 3 क्योंकि root 3 की root 3 से multiply होती है तो आप ऐसे का सकते हो कि root 3 का square और square से root कर जाता value 3 दे जाती है तो यह 3 हो गई 2 की 2 से multiply करोगे तो हो जाएगा 4 1 upon 4 का मतलब चबन नी और 3 upon 4 का मतलब 75% 75% में 25% एड़ करेंगे तो 100% value आज जाएगी नहीं समझ माया तो आप LCM लेलो कितनी आज जाएगी और यही इसका answer है मतलब आपने A वाला part बड़े प्यार सा कर लिया B वाले part को solve करते हैं B वाला part B वाला part as it is एक बार ले लेता हूँ B वाला part as it is ले लेता हूँ B वाले part में आप से क्या कहा रहा है B वाला part ही आ गया B वाला part यहाँ को ऐसे ले लेता हूँ देखो भई कोज A की value कोज A angle A के लिए है angle A के लिए है कोज की value क्यों होती है base upon hypotenuse तो root 3K upon 2K root 3K upon 2K और कोज C अब कोज की value angle C के लिए तो base ही हो जाएगा perpendicular ही हो जाएगा तो base upon hypotenuse तो K upon 2K यहाँ पर हो जाएगा K upon 2K minus लगा तो sine A A के लिए है angle A के लिए sine की value तो perpendicular upon hypotenuse मतलब K upon 2K K upon 2K और sine C angle C के लिए है sine की value base perpendicular upon hypotenuse तो perpendicular यह है और hypotenuse है माइनस होती है तो कुछ नहीं भजता उसको कहते है जिरो यह हमारे सेकंड वाले पार्ट का आँसर आ चुका है तो होप सो यह भी क्लियर हो गया होगा दोनों ही पार्ट आपके क्लियर होने चाहिए यार पूरी तरह से हो जाने चाहिए अगर इस टिल डाउट बच रहा तो कॉमेंट कर सकते हैं ओसब कुछ क्रिस्टल क्लियर हो गया तो टेंथ वालो आग ल